गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आज हम एक अलग थोड़ा सा लीक से हटकर जो ट्रेंड में है वो टॉपिक ले रहे हैं, kisan aandolan। जो अभी फ़िलहाल kisan aandolan चल रहा है। मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से kisan aandolan की शुरुआत हुई थी और ये कंपटीशन एग्जाम के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। प्लस हमें नॉलेज भी होना चाहिए कि हम कहाँ से चले थे और अब हम कहाँ तक पहुँच गए हैं। किसानों को सबसे पहले जागरूक करने का जो श्रेय जाता है वो हमारे स्वामी सहजानंद सरस्वती को जाता है। स्वामी सहजानंद सरस्वती को जाता है सबसे पहले। जो आजकल बहुत सारे भाषणों में, राजनीति के भाषणों में, राजनीति के नेता लोग जो बोलते हैं कि रोटी ही भगवान है, या हम बहुत सारे सोशल मीडिया पर देखते हैं कि रोटी ही भगवान है, ये सबसे पहले जो कहने वाले थे, किसानों के लिए जो हित की बात करने वाले थे, किसानों के जनक, kisan aandolan के जनक, kisan aandolan के जनक थे, वो सहजानंद सरस्वती थे। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि सहजानंद सरस्वती ने पहले ये कहा था कि रोटी को भगवान, सहजानंद सरस्वती ने कहा था कि रोटी भगवान है और जो रोटी का पैदा करने वाला किसान है वो किसान को भगवान से बढ़कर कहा, किसान को भगवान से बढ़कर कहा। मैं बताऊंगा आपको कि किसान आंदोलनों से कैसे कैसे हमें अच्छे नेता मिले हैं, kisan aandolan स्वतंत्रता के लिए कैसे लाभदायी थे और अब भी kisan aandolan हो रहे हैं तो उससे कैसे श्रेष्ठ नेता देश को मिले हैं। हालांकि राजनीति में अलग चीज़ें होती हैं, राजनीति अलग होती है, किसान कुछ नेता ऐसे होते हैं जिनका किसी भी राजनीतिक पार्टी से संबंध नहीं होता। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम बात नहीं कर रहे हैं, मैं पूर्व की बातें करता हूं कि गांधी जी ने अपनी कैरियर की शुरुआत, या गांधी जी ये कहें कि स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत की थी, वो किसानों से की थी। किसानों का योगदान स्वतंत्रता स्वतंत्रता प्राप्त करने में किसानों का क्या योगदान रहा। हमें किसान kisan aandolan जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो चुकी थी और सभी ढीले हो गए थे, तब गांधी जी आए थे। गांधी जी 1917 में जब भी आए, 1917 में उन्होंने kisan aandolan शुरू किया, champarn aandoln। पहला kisan aandolan गांधी जी का champarn aandoln, और champarn aandoln गांधी जी को चमका कर गया। champarn aandoln के कारण गांधी जी चमके। इसका मतलब हमें जो नेता मिला वो kisan aandolan के कारण मिला। 1917 में kisan aandolan चंपारण में शुरू किया गया। चंपारण बिहार में है, चंपारण बिहार में है। अब बिहार में चंपारण सत्याग्रह करना, champarn aandoln करना, ये इसकी क्यों ज़रूरत पड़ी? वहाँ पर नील की खेती होती थी। वहाँ पर क्या होती थी? नील की खेती होती थी। बिहार में नील की खेती होती थी, नील की खेती बिहार में होती थी और इसके अलावा बंगाल में होती थी। इसके अलावा कहाँ होती थी? बंगाल में होती थी। बिहार में खेती होती नहीं थी। नील की खेती के लिए उनको अंग्रेज़ों द्वारा प्रताड़ित किया जाता था। मतलब बिहार बिहार के लोगों से नील की खेती है वो ज़बरदस्ती कराई जाती थी। उसके विरोध में एक किसान था राजकुमार शुक्ल। ये राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी से मिलता है। राजकुमार शुक्ल किससे मिलता है? महात्मा गांधी से मिलता है। कब मिलता है? 1916 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था लखनऊ में, वहाँ पर महात्मा गांधी से मिलता है और वो कहता है कि आप चंपारण चलिए, हमारे किसानों की वहाँ दुर्दशा देखिए, वहाँ पर नील की खेती है, वो हमारे किसान करना नहीं चाहते और गौर अंग्रेज गवर्नमेंट है, अंग्रेजी शासन है, वो नील की खेती है, वो ज़बरदस्ती कराते हैं। तो ये तो गलत बात थी, इसका विरोध भी होना चाहिए था, परंतु महात्मा गांधी ने पहली मुलाकात में उस आदमी को साधारण समझा। आदमी राजकुमार शुक्ल धनवान व्यक्ति था, धनवान किसान था। अब जो धनवान हो जाते हैं किसान, वो किसानी को छोड़, छोड़ना चाहते हैं, सच कहूँ तो वो किसान सपोर्ट करना चाहिए और यहाँ से सीखना चाहिए। राजकुमार शुक्ल बहुत धनवान किसान था, परंतु वह किसानों के लिए सोचता था। किसके लिए सोचता था? इतना धनवान होने के बाद में भी किसानों के लिए सोचता था। महात्मा गांधी से एक बार मिला, कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। अहमदाबाद जाकर उनके आश्रम पर मिला, तब जाकर तीन चार बार मिला, पांच बार मिला, मतलब वह लगातार प्रयास करता रहा। राजकुमार शुक्ल को कोई नहीं जानता, महात्मा गांधी को सब जानते हैं। महात्मा गांधी चमके, किसके कारण चमके? राजकुमार शुक्ल के कारण। यदि राजकुमार शुक्ल चंपारण नहीं ले जाते महात्मा गांधी को, यदि राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी को चंपारण नहीं ले जाते तो नील की खेती का ये जो champarn aandoln है वो नहीं हम हमें देखने को मिलता। champarn aandoln, राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी के पीछे पड़ गए। राजकुमार शुक्ल धनवान थे, अनपढ़ थे, अनपढ़ भी थे, इसलिए भी महात्मा गांधी ने राजकुमार शुक्ल को लास्ट में ये कहा था कि इस अनपढ़ लेकिन निश्चयी किसान ने मुझे जीत लिया। अनपढ़ लेकिन निश्चयी किसान ने मुझे जीत लिया। किसान जिद्दी होता है, किसान एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है किसान की निश्चयी होता है, जो चीज़ ठान लेता है उसे करके दिखाता है। और वर्तमान आंदोलन भी इसी बेस पर चल रहा है। किसान जिद्दी भी होता है प्लस किसान निश्चयी होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जो राजकुमार शुक्ल के लिए गांधी जी ने कहा था कि निश्चयी किसान ने मुझे जीत लिया। महात्मा गांधी ने कहा था राजकुमार शुक्ल के लिए, मतलब निश्चित था, वो ले जाना ही चाहता था चंपारण, और आखिरकार वो राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी को चंपारण लेकर गया और नील की खेती का वहाँ पर विरोध हुआ। चार महीने के अंदर अंदर अंग्रेजी सरकार को अपने सभी काले कानून वापस लेने पड़े। ये champarn aandoln champarn aandoln की सफलता को दर्शाता है और यहीं से निकले थे हमारे श्रेष्ठतम राजनेता राजेंद्र प्रसाद। मतलब किसान आंदोलनों से हमें दो नेता मिले, एक महात्मा गांधी। किसान आंदोलनों से हमें दो नेता मिले, चंपारण kisan aandolan से दो नेता मिले, एक महात्मा गांधी और दूसरा था राजेंद्र प्रसाद। और दो नेता और थे कृपलानी भी थे उसमें, परंतु महात्मा गांधी और राजेंद्र प्रसाद को सब जानते हैं। राजेंद्र प्रसाद बहुत ही अच्छे नेता रहे हैं। हमें दो नेता उन किसान आंदोलन से मिले थे। मैं ये नहीं कहता कि हर जो किसान, जो किसानों का प्रतिनिधि करता है वो राजनीति में आ जाता है, राजनेता बन जाता है, परंतु यहाँ से चंपारण आंदोलन से दो नेता निकले थे, एक महात्मा गांधी निकले थे और दूसरा निकले थे, वो निकले थे राजेंद्र प्रसाद। बहुत सारे आंदोलन हुए। महात्मा गांधी ने, महात्मा गांधी को इस आंदोलन ने कैसे चमकाया? महात्मा की उपाधि जो मिली थी, महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि मिली, वो champarn aandoln के दौरान ही मिली थी। किसानों ने ही महात्मा गांधी को महात्मा गांधी को चमकाया था और महात्मा गांधी को champarn aandoln के दौरान महात्मा की उपाधि मिली थी। अब मैं आपको आगे ये बताने जा रहा हूँ कि आखिर नील की खेती का विरोध बिहार के किसान क्यों कर रहे थे, वो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। जो आज के परिप्रेक्ष्य में किसानों को जिस चीज़ का डर है, शायद वो वही प्रथा का उन्हें डर लग रहा है। एमएसपी, किसानों को ये लगता है कि एमएसपी समाप्त कर दी जाएगी, मतलब हमें अपनी फसल मार्केट, मार्केट में जो दाम है उससे कम पर बेचने के लिए मजबूर किया जाएगा। ये प्रथा है वो dadni prtha के नाम से जानी जाती थी। नील की खेती में भी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती थी। नील की खेती में भी उस समय ये क्या होता था, देखिए उस प्रथा को dadni prtha कहते थे। dadni prtha के बारे में आपको मैं बता रहा हूँ। dadni prtha क्या थी? नील की खेती की जाती थी बिहार और बंगाल में। बिहार और बंगाल में नील की खेती की जाती थी और यहाँ पर किसानों को, किसानों के साथ करारनामा किया जाता था। dadni prtha के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। नील की खेती, नील की खेती है वो बंगाल और बिहार में की जाती थी। बिहार और बंगाल में खेती की जाती थी नील की, और वहाँ dadni prtha चलती थी। dadni prtha के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया जाता था, किसानों के साथ करारनामा किया जाता था वहाँ के ज़मींदारों द्वारा या गवर्नमेंट द्वारा, और कम रेट पर जो बाज़ार में जो रेट है, जो बाज़ार में जो रेट चल रही है उससे कम रेट पर कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जाता था, या फिर बिना पैसे दिए ही या मामूली पैसे दे दिए जाते थे और उनकी खेती पर कर खेती उनसे करवाई जाती थी, उन्हीं की खेती थी, उनका ही ज़मीन होती थी और उनसे खेती करवाई जाती थी, परंतु वह कम मूल्य पर करवाई जाती थी। वह किस पर करवाई जाती थी? कम मूल्य देकर उनसे करारनामा किया जाता था, मतलब उनसे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जाता था और उनसे खेती करवाई जाती थी, उनकी ज़मीन पर करवाई जाती थी, परंतु उन्हें बाज़ार मूल्य नहीं दिया जाता था।
मामूली सी रकम दी जाती थी और उनसे खेती करवा लिया जाता था। ये अंग्रेजी सरकार करती थी। इसी इसी प्रथा को dadni prtha कहते हैं। इसी प्रथा को क्या कहते हैं? dadni prtha कहते हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से मिलता जुलता है। ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से मिलता जुलता है। अब का किसान kisan aandolan जो चल रहा है उसमें भी एक चीज़ आ रही है कि चलो मंडियां ख़त्म कर दी जाएगी। क्या कर दी जाएंगी? मंडियां ख़त्म कर दी जाएंगी, एमएसपी ख़त्म कर दिया जाएगा। एमएसपी क्या कर दिया जाएगा? ख़त्म कर दिया जाएगा। तो ये कहीं dadni prtha के पास न चले जाएं। मतलब हमें बाज़ार मूल्य नहीं देकर हमें कंपनियां कम मूल्य पर हमें कंपनियां कम मूल्य पर हमारे साथ करारनामा न कर लें। कॉन्ट्रैक्ट है वो बाज़ार मूल्य से कम पर भी कर सकती हैं। तो कहीं कम मूल्य पर जो बाज़ार में चल रहा है उससे कम मूल्य पर कहीं उनसे कॉन्ट्रैक्ट न करवा लिया जाए, इस चीज़ का किसानों को डर है। और वर्तमान में हम आंदोलन से जोड़कर देखें तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कुछ हद तक dadni prtha से मिलता जुलता है, जो कि बंगाल और बिहार में dadni prtha थोड़ा सा बहुत ज़्यादा इसका टॉर्चर किया जाता था। dadni prtha में बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया जाता था किसानों को। dadni prtha में बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया जाता था, बहुत कम मूल्य दिए जाते थे और उनकी ज़मीन होती थी, वो खेती करते थे। खेती करके, नील की खेती करके बिहार और बंगाल के लोग हैं जो किसान हैं वो वो ज़मींदारों को देते थे या किसको देते थे, सरकार को बेचते थे। परंतु उनसे जो करार करारनामा किया जाता था वो बहुत कम मूल्य पर करा लिया जाता था और बाज़ार में जो भाव चलते थे वो बहुत ज़्यादा चलते थे। जैसे बाज़ार में गेहूँ का मान लो भाव चल रहा है पाँच हज़ार रुपये और उनसे उनको दे दिया, कितना दे दिया, गेहूं का भाव दे दिया मान लो हज़ार रुपये, तो ये बहुत कम है। ये क्या है, बहुत कम है। क्विंटल के हज़ार रुपये ये दे दिए और कॉन्ट्रैक्ट चालू कर दिया। और जब तक फसल पककर तैयार हुई, गेहूं की, गेहूं का जो मूल्य था उस समय भी पाँच हज़ार ही चल रहा था और वे छः हज़ार चला गया, सात हज़ार चला गया। तो ये एमएसपी का श्योर करना चाहते हैं कि एमएसपी कहीं एमएसपी कहीं बंद तो नहीं कर दिया जाएगा। यदि एमएसपी बंद कर दिया जाएगा तो किसानों पर दबाव आ सकता है और वो dadni prtha की तरफ बढ़ सकते हैं। उनको बाजार मूल्य न मिलकर उनसे कम मूल्य प्राप्त होगा। कंपनियां उन पर दबाव में ला सकती हैं कि हमारे अभी भी शिक्षा का अभाव है, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में थोड़ा सा ये दिक्कत है dadni prtha की ओर जाने का। किसानों का हित की करने वाला कोई व्यक्ति आगे आएगा और कुछ व्यक्ति आगे भी आ रहे हैं जो किसानों के हित की सोचते हैं। गवर्नमेंट को भी निर्णय लेने होंगे जल्द से निर्णय लेने से, क्योंकि नील नील जो आंदोलन है, champarn aandoln है, उसमें नील की खेती होती थी, वो भी मामला चार महीने में निपट गया था, उनकी मांगे मान ली गई थी। तो जो चीज़ें हैं उन पर बातचीत करने से हल निकाला जा सकता है। हर मैं आपको किसान आंदोलनों के बारे में बता रहा हूँ। ये किसान आंदोलन हुए हैं, इनकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कंपटीशन एग्जाम के लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। <coughs> मैं कंपटीशन एग्जाम की तरफ चलता हूँ। तो खेड़ा जो सत्याग्रह है वो गांधी जी द्वारा 1918 में शुरू किया गया था। खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी द्वारा 1918 में शुरू किया गया था। बारदोली सत्याग्रह इंपॉर्टेंट है, 1922 में शुरू किया गया था। मेड़ता बंधु कल्याण जी कुंवर जी द्वारा शुरू किया गया था। और देखिए कितने बढ़िया नेता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो भी उन्होंने भी kisan aandolan का नेतृत्व किया है। कौन सा आंदोलन है वो? बारदोली सत्याग्रह। बारदोली सत्याग्रह का सरदार वल्लभ भाई पटेल ने नेतृत्व किया था और इससे पहले थे वो थे कल्याण जी कुंवर जी ने इसका नेतृत्व किया था। पाबना विद्रोह है ये बंगाल में हुआ है। एका आंदोलन ये उत्तर प्रदेश में हुआ है। मोपला विद्रोह है केरल के मालाबार तट पर, बहुत बार पूछा जाता है कि केरल के मालाबार तट पर कौन सा विद्रोह हुआ था, तो मोपला विद्रोह हुआ था। ते, तेबंगा विद्रोह है वो बंगाल में हुआ था। ये कुछ प्रमुख विद्रोह हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और आप वर्तमान kisan aandolan के क्या परिणाम हो सकते हैं अपने कमेंट लिख सकते हैं। राजनीति किए बिना आप अपनी बात लिख सकते हैं। Thank you very much.
अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए वीडियोज़ को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए।